Good morning everyone, fifth class. Today is thirteenth of November और डे है फ्राइडे। कल सैटरडे है, कल फोर्टीन है, कल दिवाली है, तो सबको हैप्पी दिवाली। आ, कल और परसों अब आपको जो है कोई होमवर्क नहीं होगा, आपको हॉलीडे है, ठीक है। आ, लेकिन आपके जो एग्ज़ाम है शायद एटीन से आपके एग्ज़ाम है, एस ए वन एग्ज़ाम, तो आपका जो मैथ्स का एग्ज़ाम है वो होगा ट्वेंटी फोर को, वो होगा ट्वेंटी फोर को, शायद ट्यूसडे है उस दिन, ठीक है, ट्वेंटी फोर को। तो मैथ्स का आपने रिवीजन करना है। इसके बाद मैंने सोचा आज जो है वो जो हम थर्टीन चैप्टर पढ़ रहे हैं, थर्टीन चैप्टर है way to multiply and divide, उसको कंप्लीट कर लेते हैं। उसके बाद हम एग्जाम के बाद फोर्टीन चैप्टर शुरू करेंगे, जो कि हमारा शायद लास्ट ही चैप्टर होगा, ठीक है। तो आज इस चैप्टर को कंप्लीट कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद आपने रिवीजन करना है, जो भी आपको सिलेबस है उसको अच्छे से पढ़ना है, कोई डाउट होगा तो आपने पूछना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हमारा लास्ट ही टॉपिक होगा, ठीक है, जो आगे वाला टॉपिक है, ठीक है। हम हम पढ़ रहे हैं chapter number thirteen, way to multiply and divide. इसमें क्वेश्चन है, there are twenty six rooms in a school, ठीक है। ये बोल रहा है कि ट्वेंटी सिक्स रूम है एक स्कूल में, ठीक है। Each room has four plants, हर एक रूम में जो वो फोर प्लांट है, ठीक है, फोर छोटे छोटे प्लांट्स होंगे वहाँ पे। If each plants needs needs two cup of water, ठीक है, ये बोल रहा है कि हर एक प्लांट को दो कप ऑफ वाटर चाहिए होते हैं। How much water do we need for all the plants, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है इसने। इसने बोला कि हर एक प्लांट्स को जो है वो टू कप वाटर के चाहिए होते हैं। अब प्लांट्स है तो उसको जो वाटर की जरूरत पड़ती है, ठीक है। तो इसने बोला कि ट्वेंटी सिक्स रूम है, ठीक है, टोटल कितने रूम है, ट्वेंटी सिक्स रूम है, और हर एक रूम में फोर प्लांट्स है, तो ट्वेंटी सिक्स फोर जा करेंगे हम लोग पहले, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स फोर जा करेंगे हम लोग पहले, जो भी आंसर आएगा फिर हर एक मतलब कि जितने प्लांट्स हैं वो हम लोग कैलकुलेट कर लेंगे। उसके बाद उसके बाद इसने बोला दो कप चाहिए होते हैं, ठीक है, वाटर के हर एक प्लांट को, जितना भी आएगा उसको टू से multiply करेंगे फिर से और हमारा आंसर निकल जाएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लिखेंगे number of rooms in a school, कितने रूम्स है, ट्वेंटी सिक्स है, ठीक है। फिर लिखेंगे number of plants per room, मतलब कि हर एक रूम में जो वो कितने प्लांट्स हैं, तो फोर प्लांट्स हैं, तो टोटल कितने हो गए, ट्वेंटी सिक्स फोर जा हमने किया तो वन हंड्रेड फोर आ गया, ठीक है, वन हंड्रेड फोर आ गया। अब इसने बोला कि water needed for each plant, तो वाटर जो है वो हर एक प्लांट को कितना चाहिए, टू कप्स चाहिए, तो एक वन जीरो फोर प्लांट्स को कितना चाहिए, वन जीरो फोर को टू से multiply करेंगे, ठीक है, तो आ जाएगा टू जीरो एट। Multiply आपने रफ वर्क में साथ में करना है, तो इसका आंसर आ जाएगा टू जीरो एट कप्स हमें वाटर के चाहिए होंगे, ठीक है। अब बात करते हैं PAGE NO -84 की।
184 में ये आपने जो भी टिक लगे हैं वो आपने अपनी बुक में ही फिल करने हैं, ठीक है। Make the best story problem, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कैसी प्रॉब्लम है, कैसी स्टोरी है। Each line gives a story, you have to choose the question which makes the best story problem, the first one is already marked, ठीक है। वो रहा है कि यहाँ पर ईच uh, लाइन में ये एक स्टोरी दे रखी है, ठीक है। वहाँ पे इसने बोला है कि पहले फर्स्ट जो क्वेश्चन है वो ऑलरेडी मार्क किया हुआ है, बाकी जो भी है वो आपके लिए है, वो बाकी आपने चूज करने हैं। तो चलिए देखते हैं। फर्स्ट है, a shopkeeper has 50 boxes, there are forty eight fruits in one box, ठीक है। ये बोल रहा है कि एक शॉपकीपर है, उसके पास जो है वो 50 बॉक्स है। कितने बॉक्स हैं उसके पास? 50 बॉक्स हैं उसके पास। और इसने बोला कि there are 48 fruits in one box, तो एक बॉक्स में जो है वो 48 फ्रूट दे दिए हैं, ठीक है। तो इसने पूछा tick the one question which matches with the given problem, ठीक है। इसने बोला कि इन तीनों में से कोई एक जो है वो आप टिक करिए जो कि इस क्वेश्चन के लिए मतलब कि जो भी स्टोरी दी गई है इस स्टोरी को मैच करता हो, ठीक है। तो फर्स्ट इसने पूछा how much will the shopkeeper pay in all, ठीक है। इसने बोला कि कि शॉपकीपर जो है वो सबके लिए कितना पे करेगा। तो यहाँ पे जो है वो पहले तो प्राइस नहीं दी है, कॉस्ट नहीं दी है किसी चीज़ की, तो ये तो बिल्कुल भी इसका क्वेश्चन नहीं बन सकता, मतलब कि स्टोरी से क्वेश्चन नहीं बनाया जा सकता। सेकंड देखिए, how many fruits are there in all. हाँ, ये हम लोग निकाल सकते हैं कि इसने बोला था फिफ्टी बॉक्सेज हैं, हर एक बॉक्सेज में फोर्टी एट फ्रूट है, तो इसको अगर multiply करेंगे तो टोटल फ्रूट निकल जाएँगे, ठीक है। तो सेकंड क्वेश्चन जो है वो इससे मैच कर रहा है, जो इसको हम लोग इस क्वेश्चन से निकाल सकते हैं क्योंकि यहाँ पे दिया है, multiply करके हम इसको निकाल सकते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन जो है वो इससे मैच कर रहा है। सी भी देख लेते हैं, how much more boxes will he need, ठीक है। ये तो यहाँ पे नहीं बन रहा है, ठीक है, इससे इसका इससे कोई रिलेशन नहीं है। तो एक्सप्लेन भी करना है why A and C are not good choice. तो ए में क्यों जो है वो आ, सही नहीं है, क्योंकि A is not good choice because the cost of fruit is not given, क्योंकि कॉस्ट ऑफ फ्रूट जो है वो यहाँ पे दी नहीं है, ठीक है। तो ये आप टिक ही लगाइए, वैसे इसको समझिए, ठीक है। सी में देखिए, सी क्यों नहीं है, how many more boxes will he need, तो यहाँ पे it is also not a good choice, ये जो है गुड चॉइस नहीं है, because all the fruits are already packed in one box, क्योंकि सभी फ्रूट जो है वो पैक्ड है बॉक्स में, ठीक है, सभी फ्रूट जो है वो पैक्ड है पहले से ही, तो इस क्वेश्चन का इससे कोई लेना देना नहीं है। तो I hope कि आप समझ रहे होंगे कि कैसे आपने करना है, ठीक है। कोई एक स्टेटमेंट दी गई होगी, उससे रिलेटेड क्वेश्चन है, आपने देखना है कि कौन सा क्वेश्चन जो है इससे मैच कर रहा है, कौन सा क्वेश्चन जो है इसको इससे बन पाएगा, मतलब, ठीक है। तो देखिए सेकंड क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, हाँ चलिए देखते हैं। Three fifty two children from a school went on a camping, ठीक है, वेंट ऑन ए कैंपिंग। ये हो रहा है कि 352 चिल्ड्रन जो है वो स्कूल से गए, कहाँ गए, कैंपिंग के लिए गए, और कैंपिंग ट्रिप के लिए गए। Each tent has a had a group of four children, हर एक टेंट में जो है वो फोर चिल्ड्रन आ सकते हैं, ठीक है। उन्होंने टेंट भी ले गए होंगे तो हर एक टेंट में जो वो फोर चिल्ड्रन आ गए होंगे, तो ये पूछेगा कि थ्री फिफ्टी टू चिल्ड्रन को जो वो कितने टेंट की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो ये ऐसा ही क्वेश्चन होना चाहिए। तो चलिए देखते हैं, how many children did each tent have, how many children did each tent have, ठीक है। तो ये तो यहाँ पे दिया गया है पहले से कि हाउ मेनी चिल्ड्रन, हर एक टेंट में जो वो कितने चिल्ड्रन आ सकते हैं, तो फोर आ सकते हैं। तो ये क्वेश्चन जो वो नहीं बन पा रहा है क्योंकि ये क्वेश्चन ये तो पहले से गिवन है। B, how many tents do they need, हाँ ये क्वेश्चन बन रहा है कि इसको जो वो कितने टेंट की जरूरत पड़ेगी, तो how many tents do they need, कितनी जरूरत पड़ेगी, तो सेकंड यहाँ पे सही हो जाता है। थर्ड भी देख लेते हैं, how many children in all are in the school, ठीक है, how many children are all in the school, तो यहाँ पे ए भी गिवन था, 352 चिल्ड्रन जो वो स्कूल से गए थे, तो ए भी क्वेश्चन नहीं बन रहा, बन पा रहा है, तो B option is right, B option सही है क्योंकि इसमें पूछा है how many tent do they need, ठीक है। सी देखते हैं, a shopkeeper has 204 eggs, ठीक है, शॉपकीपर के पास इतने एग्स है, he puts them in eggs tray, ठीक है, वो जो है वो उसमें एग की जो ट्रे होती है, ठीक है, उसमें डाल रहा है। Each tray has 12 eggs, हर एक ट्रे में जो वो 12 एग आ सकते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन देखिए क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन पूछ नहीं रहा है, क्वेश्चन दिए हैं, आप, आपको देखना है कि कौन सा क्वेश्चन जो है वो सही मैच कर रहा है। How many more eggs will he need, how many more eggs will he need, तो इसका इस, इसके साथ कोई लेना देना नहीं है, इसका इसके साथ कोई रिलेशन नहीं बन रहा है कि इसको जो कितने एग्स चाहिए, ठीक है। बी देखिए, how many fresh egg does he sell, ठीक है, हाउ मेनी फ्रेश एग, ठीक है, फ्रेश एग की तो यहाँ पे बात ही नहीं की है, तो ये भी नहीं हो सकता, ठीक है। सी देखते हैं, how many egg tray does he need, हाँ ए बन सकता है क्योंकि शॉपकीपर के पास इतने एग्स थे 204, तो एक ट्रे में इतने आते हैं, तो कितनी ट्रे उसको चाहिए, तो how many eggs tray does he need, कितने एग्स की, कितने ट्रे की जरूरत होगी, तो सी क्वेश्चन हमारा मैच कर रहा है। तो ये मिलेगा आपको one zero one, sorry, one eighty four page number पर, इसको आपने ऐसे ही टिक करना है। आगे देखते हैं, आगे भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। The cost of one book, एक बुक की जो कॉस्ट है, कितना प्राइस है, forty seven rupees. Sonu buys, अच्छा यहाँ पे वी, हाँ ठीक है, V U Y S, buys twenty three books, उसने जो वो uh, इतनी बुक्स जो वो खरीदी, ठीक है, 23 बुक्स खरीदी उसने।